अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel electronic devices analysis. So guys, आज हम अपना lecture नंबर थ्री शुरू करने वाले हैं। Lecture नंबर थ्री हमारा बेस है about numbering systems conversions. Numbering system की कन्वर्जन्स हमने lecture नंबर टू से स्टार्ट की हैं। Lecture नंबर टू में हमने तमाम numbering सिस्टम्स को उनके डेसिमल इक्विवेलेंट में कन्वर्ट किया था, लेकिन आज जो हमारा टॉपिक है वो है अबाउट कि तो हम तमाम numbering सिस्टम्स को उनके binary इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करेंगे। हमारे पास चार ही numbering सिस्टम्स होते हैं, ये भी आपको पता है। हम इन तीन numbering सिस्टम्स डेसिमल, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल जिनकी बेसिस यहाँ पे गिवन है, इन तमाम को हम इसके binary इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करेंगे और हम एज ये भी कह सकते हैं हम इनकी कंप्यूटर लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि कंप्यूटर लैंग्वेज जो है वो binary सिस्टम को समझता है। So guys, let's start with our today's lecture. First of all we will discuss the decimal to binary conversion. Decimal to binary. So guys, जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो decimal numbering system होता है इसकी बेस होती है हमारी टेन और binary की बेस होती है हमारी टू। Binary की रेंज आपको पता है होती है ज़ीरो से वन, इसलिए हम टू वैल्यूज़ लेते हैं, और डेसिमल की रेंज होती है from zero to nine, so therefore there are ten values over there. So आप यहाँ पर एक टेबल भी देख सकते हैं। ये टेबल हमने फर्स्ट lecture में डिस्कस किया था कि इस टेबल को आपको याद करना पड़ेगा। ये टेबल बिल्कुल सिंपल है, हमारे पास कोई भी वैल्यूज़ हैं, हमने यहाँ से वन टू एफ तक वैल्यूज़ ली हुई हैं, फ्रॉम वन टू एफ। यहाँ पर तमाम वैल्यूज़ आपको नज़र आ रही हैं। वन की वैल्यू है हमारी ज़ीरो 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 वन, टू का ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, थ्री का इक्विवेलेंट होता है binary में डबल ज़ीरो डबल वन। ये hexadecimal के केस में है, हम चार नंबर ले रहे हैं। आगे हम आपको तमाम तफसील बताते हैं। सबसे पहले तो हम decimal to binary conversion करते हैं। सबसे पहले डेसिमल का हम कोई भी एक नंबर ले लेते हैं, फिर हम इसको binary में कन्वर्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम वैल्यू ले लेते हैं वन हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री। सिंपल है, इसकी बेस है हमारी टेन और इसको कन्वर्ट हमने किस में करना है, इसके binary इक्विवेलेंट में, जिसकी बेस होगी हमारी टू। इसका सिंपल सा प्रोसीजर है, सिंपल सा प्रोसीजर हम आपको बता देते हैं। हमने यहाँ पर सिर्फ सिंपली एलसीएम लेना है हमारा। यहाँ पर हमने लिख लेना है वन हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री और जो इसकी बेस होगी जिसमें हमने कन्वर्ट करना है, हमने कन्वर्ट किसमें करना है, binary में, तो जो बेस हमारी टू है हमने उसको यहाँ पे रख लेना है। अब टू को तब तक डिवाइड करना जब तक ये ख़त्म ना हो जाए। तो let's start, two eight ज़ा सिक्सटीन एंड टू वन ज़ा टू, सो हमारे पास वन रिमाइंडर आ जाएगा। अब बिल्कुल सिंपली टू फोर्टी यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन, यहाँ पे अगर टू आ जाएगा तो यहाँ पे हम करते हैं ट्वेंटी, यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे टू करते हैं, यहाँ पे आ जाएगा टेन, यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे टू, यहाँ पे करेंगे फाइव, यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे रिमाइंडर वन, टू वन ज़ा टू और रिमाइंडर ज़ीरो।
तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब हमने देखना है कि हमारी binary में वैल्यू क्या बनी है। Binary में जो आपने वैल्यू कैलकुलेट करनी है फ्रॉम टॉप टू डाउन, जो हमारे रिमाइंडर्स हैं वो आपने लिख लेने हैं, वही हमारी वैल्यू होगी। बता देते हैं हम आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वन वन लिख लेना है। फिर वन के बाद क्या आ रहा है, zero and then one zero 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 one one, जिसकी बेस आ गई हमारी टू। अब वन सिक्सटी का जो binary इक्विवेलेंट है वो हमारा ये आ गया है और इसका डेसिमल इक्विवेलेंट हमारा ये है। सो गाइज सिंपल है। अब हम कुछ एक कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं। यहाँ पर एक हम कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं, जैसा कि हम ले लेते हैं एटी सिक्स पॉइंट सेवन थ्री, जिसकी बेस है हमारी टेन। यहाँ पर पॉइंट वाला एक कॉम्प्लेक्स सा नंबर आ गया। अब हमने इसको कन्वर्ट करना है इसके binary इक्विवेलेंट में। सिंपल है, जो हमारा पॉइंट से लेफ्ट साइड पर जो नंबर है उसको तो हमने बिल्कुल सिंपली यही प्रोसीजर करके सोल्व करना है। जो पॉइंट से राइट तरफ है इसको हमने कैसे करना है ये भी हम देखेंगे। सबसे पहले तो हम 86 को ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने रख लिया है 86 और यहाँ पर बेस आ गई है टू। तो लेट्स स्टार्ट. 43, इधर आ गया ज़ीरो, यहाँ पे हम करेंगे ट्वेंटी, यहाँ पे आ जाएगा हमारा twenty one which so there is one remainder. यहाँ पर आ जाएगा हमारा टेन और यहाँ पे वन रिमाइंडर, यहाँ पे आ जाएगा हमारा फाइव, सो ज़ीरो रिमाइंडर। यहाँ पर हम आ जाएगा हमारा टू, तो वन रिमाइंडर, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पे वन रिमाइंडर आ गया। अब टू वन ज़ा टू, तो यहाँ पे ज़ीरो रिमाइंडर आ गया। तो हमारा जो इतना नंबर है एटी सिक्स, इसका जो binary इक्विवेलेंट आ गया है वो हमारा आ गया है one zero one zero one one zero. हमने फ्रॉम टॉप टू डाउन सिर्फ रिमाइंडर्स वैल्यूज लिख ली हैं, one zero one zero one one and zero. अब यहाँ पर हमने डाल लेना है पॉइंट, क्योंकि यहाँ पर भी पॉइंट आ गया। अब हमने जो पॉइंट की राइट साइड पर है इसका हमारा प्रोसीजर भी सिंपल है, बहुत आसान है। आपको बता देते हैं, पॉइंट सेवन थ्री है जो, हमने सिर्फ पॉइंट सेवन थ्री लेना है, पीछे वाला नंबर को हमने कर लिया हुआ है। सो पॉइंट सेवन थ्री को हमने मल्टीप्लाई किससे करना है, यहाँ पर हमने डिवाइड किया था, यानी एक तरह का हमने एलसीएम लिया था, यानी डिवाइड किया था। अब यहाँ पर हमने मल्टीप्लाई करना पॉइंट सेवन थ्री को टू से, जो इसकी बेस होगी। सो हमारा क्या आंसर आएगा, वन पॉइंट फोर सिक्स। तो आपने जो ये वन होगा इसको आपने एज ए रिमाइंडर और इंटीजर के तौर पर वन रख लेना है। अब फिर हमारा जो ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स होगा इसको फिर मल्टीप्लाई बाई टू कर देना है। फिर जो हमारा आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन टू, तो हमारा जो इंटीजर वैल्यू क्या बन गई ज़ीरो। फिर जो ज़ीरो पॉइंट नाइन टू है इसको भी मल्टीप्लाई कर देना है टू से, इसको करते रहना है, हमारा क्या आ जाएगा वन पॉइंट एट फोर।
यहाँ पर हमारा जो इंटीजर के वन, ये आप जा भी सकते हैं, कोई भी आप काफ़ी सारी वैल्यूज तक जा सकते हैं। हमने तीन दफ़ा कर दिया, आप दो या तीन दफ़ा जितनी मर्ज़ी दफ़ा कर सकते हैं, मैक्सिमम तीन दफ़ा भी कर लें तो बहुत होता है। तो आपने ये वैल्यूज़ जो हमारी जहाँ पे इंटीजर वैल्यूज़ हैं, ये आपको ने अब टॉप टू डाउन लिखनी है। जहाँ पे हम डाउन टू टॉप गए तो यहाँ से टॉप टू डाउन लिख देनी है। टॉप टू डाउन क्या आ रहा है, वन ज़ीरो वन, जिसकी बेस आ गई हमारी टू। तो ये जो हमारा नंबर है ये इस नंबर का binary है और इस binary का जो इक्विवेलेंट डेसिमल में है वो ये है। So guys hopefully you understand. Now we will move to the octal to binary conversion. So guys यहाँ पर हम कन्वर्ट करने लगे हैं हमारे नंबर को from octal to binary conversion. सबसे पहले तो हमारी ये बेसिस बहुत अहम होती हैं। octal की जो हमारी बेस होती है वो हमारी होती है एट और binary की बेस होती है हमारी टू। अब यहाँ से हमने एक नतीजा निकालना है। मैं आपको बताता हूँ, अगर हम टू की पावर में लिखें थ्री तो आंसर क्या आ जाता है हमारा एट। सो इससे हमारा एक कंक्लूजन ये निकलता है कि एक octal नंबर को वन octal नंबर, एक octal नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कितने binary डिजिट्स की ज़रूरत होगी, थ्री binary डिजिट्स की। सो गाइस यहाँ पर हमने टेबल जनरेट कर लिया है। ये टेबल जो मैंने यहाँ पर बनाया है, मैंने आपको पहले कहा था कि इस टेबल को आप स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि ये टेबल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यह हमारा टेबल है फ्रॉम वन टू एफ। यहाँ पर आप तमाम वैल्यूज़ देख सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ तक कितनी वैल्यूज़ की ज़रूरत है? octal की रेंज होती है फ्रॉम होती है ज़ीरो टू सेवन, तो टोटल वैल्यूज़ कितनी बनती हैं एट। तो octal के लिए हमारा जो टेबल यूज़ होगा वो हमारा होगा फ्रॉम वन टू सेवन तक। तो हम इसको अब कन्वर्ट करते हैं। हम कोई भी एक octal नंबर ले लेते हैं, जैसे कि हम ले लेते हैं सेवन फाइव फोर थ्री सिक्स, जिसकी बेस होगी हमारी एट, और इसको हमने कन्वर्ट करना है इसके binary number में जिसकी बेस होगी हमारी टू। हम इसमें एट या नाइन नहीं ले सकते क्योंकि इसकी रेंज फ्रॉम होती है ज़ीरो टू सेवन, तो ज़ीरो टू सेवन की रेंज में जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो हम ले सकते हैं। तो हमने ये वैल्यूज़ ले ली है, तो उसके इक्विवेलेंट हमने binary में कन्वर्ट करना है इसको। तो हमने यहाँ पर क्या कहा था कि एक octal नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें तीन binary नंबर्स की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लिख लेते हैं, सेवन। सेवन को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें तीन binary नंबर्स की ज़रूरत है, तो सेवन हम यहाँ पर ढूंढ लेते हैं। तो ये आ गया हमारा सेवन। तो यहाँ पे क्या लिखा है, zero one one and one. हमें तो चार नंबर्स की ज़रूरत नहीं है, हमने सिर्फ तीन नंबर्स की ज़रूरत है। और ये जो लेफ्ट मोस्ट बिट है इसको हम कहते हैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, और ये होता है मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। आपने लीस्ट से मोस्ट की तरफ जाना और जब तीन ख़त्म हो जाए हमारे डिजिट्स तो हमने चौथा नहीं लेना, तो हमने ये वन वन एंड वन ले लेंगे। तो सेवन का इक्विवेलेंट क्या आ गया हमारा, वन वन एंड वन। ये प्री डिफाइंड वैल्यूज़ हैं, आपने इसको याद करना है binary में, इसका कोई और तरीका नहीं है। तो आपने सिंपली आप फाइव को ले लेना है। फाइव का क्या आ जाएगा, one zero and one, so one zero one. Four का क्या आ जाएगा, One zero and zero, three का आ जाएगा हमारा zero one and one, zero one one, और सिक्स का आ जाएगा हमारा one one and zero, one one and zero. So हमारा टोटल नंबर क्या बन गया, बिल्कुल आसान है। सेवन का इक्वलेंट वन वन वन, फाइव का वन जीरो वन, फोर का वन जीरो जीरो, थ्री का जीरो वन वन एंड सिक्स का वन वन जीरो, जिसकी बेस आ गई हमारी टू। तो ये हमारा जो नंबर है binary में, इसका इक्विवेलेंट आ गया हमारा octal में। सिमिलरली हम ये भी कर सकते हैं कि हम लिख लेते हैं eighty six point four six seven, जिसकी बेस है हमारी एट। अब हम इस एग्जांपल को कर लेते हैं इसके कन्वर्ट, तो क्या होगा, सिंपली पॉइंट में भी हमारा वही प्रोसीजर रहेगा। हम एट, हमने यहाँ पर कुछ रॉन्ग वैल्यू ले ली है, हम एट नहीं ले सकते, तो हम इसकी कुछ एग्जांपल चेंज करके एट को हम सिक्स कर देते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको कन्वर्ट करते हैं। सिक्स का हम क्या करेंगे, सिक्स का जो binary इक्विवेलेंट है वो हमारा आ जाता है यहाँ से वन वन एंड ज़ीरो, क्योंकि हमने सिर्फ तीन वैल्यूज़ लेनी है, थ्री डिजिट्स लेनी है। सिक्स का फिर आ गया वन वन ज़ीरो, फोर का क्या आ गया हमारा one zero and zero, six का फिर one one and zero, seven का हमने यहाँ पे लिखा था one one and one. So हमारे टोटल वैल्यू क्या बन गई है one one zero one one zero, और आगे हमारा क्या आएगा पॉइंट सिक्स सिक्स का तो हमने लिख लिया यहाँ पे, अब आगे यहाँ पे आ गया पॉइंट। अब बाकी जो वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पे लिख देनी है one zero zero one one zero and one one one, जिसकी बेस आ गई है हमारी टू। हमने कन्वर्ट कर दिया है हमारा octal to binary conversion. ये बहुत ही ज़्यादा आसान था। हम यहीं पे एक छोटा सा एक और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन अब हम कन्वर्ट करेंगे एक और मोड में, जिसका नाम है हमारा hexadecimal to binary conversion. बहुत ही ज़्यादा आसान है, बिल्कुल इसी से रिलेटेड है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। यहाँ पर हमारा सिर्फ छोटा सा कॉन्सेप्ट होगा जो चेंज होगा, वो ये है कि हेक्साडेसिमल की जो रेंज होती है फ्रॉम होती है फ्रॉम ज़ीरो टू फिफ्टीन, और टोटल वैल्यूज़ कितनी बन गई है हमारी सिक्सटीन। और यहाँ पर आप तो रेंज पता है, binary की रेंज होती है हमारी टू। सो अगर हम टू की पावर में लिखें फोर और टोटल वैल्यूज़ कितनी हो जाती है सिक्सटीन। तो हम यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि one hex digit, one hexadecimal digit will be represented as four binary digits. एक हेक्स डिजिट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कितने binary डिजिट्स की ज़रूरत होती है, चार binary डिजिट्स की ज़रूरत होती है। तो हमारा ये टेबल भी हेक्साडेसिमल के लिहाज से ही है, क्योंकि यहाँ पर एक नंबर के लिए हमने चार binary डिजिट्स यूज़ किए हुए हैं। तो हम क्या ले सकते हैं, हम कोई भी वैल्यू लेते हैं लेते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर वन ले लेते हैं हम ए एफ सिक्स नाइन, हम यहाँ पे लिखते हैं डी, और जिसकी बेस आया हमारी सिक्सटीन, और कन्वर्ट करना है हमने इसको binary में, जिसकी बेस होगी हमारी टू। तो यहाँ पर आपको हमने फर्स्ट लेक्चर में, सेकंड लेक्चर में ये बताया था कि ए और एफ और डी का क्या मतलब होता है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने क्या लिया हुआ nine A B C nine के बाद हम टेन के लिए ले लेते हैं ए, इलेवन के लिए बी, ट्वेल्व के लिए C and similarly for all of the values over there. So हमने यहाँ पर क्या करना अब ए के लिए हमारी क्या वैल्यू आ रही है, हमारी आ रही है one zero one zero. So हमने चार ही वैल्यूज़ लेनी थी और हमारी चार ही मौजूद हैं, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं one zero one zero. F के लिए क्या आ जाएंगी वन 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 वन, यहाँ पर देख लें वन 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 वन। और फिर सिमिलरली सिक्स के लिए हमारी क्या है ज़ीरो वन वन ज़ीरो, और नाइन के लिए हमारी वैल्यूज़ है हमारी वन ज़ीरो ज़ीरो वन, और डी के लिए हमारी जो लास्ट वैल्यू है वो हमारी है one one zero and one, जिसकी बेस आ जाएगी हमारी टू। सो गाइस सिंपल है बिल्कुल, हमने हर एक नंबर को उसके चार binary डिजिट्स में कन्वर्ट करना है। ऑक्टल में तो हमें पता है कि हम टू की पावर में थ्री लिखेंगे तो एट आएगा, तो हम थ्री डिजिट्स लेंगे। यहाँ पर हम टू की पावर में फोर लिखेंगे तो जो रेंज हेक्साडेसिमल की सिक्सटीन है उसकी इक्वल आ रहा है, तो हमें फोर binary डिजिट्स की ज़रूरत होती है। सो गाइस सिंपल है, आपने बहुत ज़्यादा आसानी से हेक्साडेसिमल, हेक्साडेसिमल और ऑक्टल आपने बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व कर लेने हैं। अगर आपने कोई और एग्जांपल देखनी है तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे कि हम ले लेते हैं sixty nine point nine F D, जिसकी बेस है हमारी सिक्सटीन। ये बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही सॉल्व होगा, सिर्फ पॉइंट का फ़र्क है और कुछ नहीं है। तो आपने ये वाला क्वेश्चन टेबल से देखते हुए आपने हमें कमेंट सेक्शन में इसको कमेंट करना है और हमें आंसर बताना है in the comment section. So guys आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने में बगैर मत जाइएगा। सो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।